नमस्कार बच्चों तो आपको पिछला वीडियो याद होगा जिसमें हमने इंग्लिश का लेसन 2.7 great scientist को स्टार्ट किया था और उस वीडियो में हमने ये जो आगे के पैसेज हैं ये सारे पढ़ लिए थे। हमने देखा था कि माइकल फैराडे जो थे वो कितने मेहनती थे, है ना, और उन्होंने कैसे इंडक्शन मोटर को इन्वेंट किया था। यहाँ तक तो हमने स्टडी कर लिया था। अभी हम लोग आगे के स्टडी करने वाले हैं, मतलब आगे के जो पैसेज हैं उनको देखने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोग को ये बोलना चाहूँगी कि आप हमारा पार्ट वन वाला वीडियो देखिएगा। वैसे तो आप सभी ने देखा ही होगा, लेकिन फिर भी अगर किसी ने नहीं देखा है तो आप लोग प्लीज़ उसको देखिए, क्योंकि जब आप उसको देखेंगे तभी आप आगे के जो पैसेज है ना इनको समझ पाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग जाइए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, जा कर के उस वीडियो को देखिए और फिर बाद में इधर आइएगा। तो चलिए अभी शुरू करते हैं। तो जैसा कि हमने देखा था, फैराडे ने क्या किया था, इंडक्शन मोटर को इन्वेंट किया था, है ना, एक्सपेरिमेंट करके। तो ये जो इंडक्शन मोटर इन्होंने इन्वेंट किया, ये क्या हो गया, स्पर्ड अ रिवॉल्यूशन, यानी ये तो एक क्रांति जैसी हो गई, ठीक है। अभी इसकी वजह से, इस इंडक्शन मोटर की वजह से बहुत सारे डिवाइसेस हैं जो काम करने लगे, जैसे कि fans, air conditioning, sewing machines, उसके बाद photographs, power tools, cars and even trains and aeroplanes. Aeroplane engines grew out of this simple device which was born out of mockery. Mockery मतलब क्या होता है बच्चों, कोई चीज़ मजाक में करते हैं ना वो। तो देखो ये तो मजाक में ही हुआ था ना, डेवी ने ऐसे ही फैराडे को चढ़ाया था कि अगर तुम्हारा काम खत्म हो जाए तो जा करके तुम उधर ट्राई कर लेना, तुम थोड़ा अपना हाथ आजमा लेना। लेकिन इसी में क्या हुआ, इंडक्शन मोटर इतना बड़ा रिवॉल्यूशन हो गया है ना, वो इन्वेंट हो गया। तो ये मजाक में, मतलब मजाक में ये किया गया, ये जो मजाक किया गया था इससे ही कितना अच्छा काम हो गया है ना, इतने सारे डिवाइसेस काम करने लग गए। तो अभी क्या होता है, चलिए इतना तो आप लोग को समझ में आया होगा। अभी आगे देखते हैं कि आगे कैसे फैराडे और कौन-कौन से एक्सपेरिमेंट करते हैं, कैसे वो इतने बड़े साइंटिस्ट बनते हैं। अभी तो खैर, इन्होंने इंडक्शन मोटर को जब से इन्वेंट किया तब से लोग इनको जानने लगे। अभी किसी को नहीं पड़ी थी कि इनका सोशल स्टेटस क्या है, ये कौन है, इनका एजुकेशन क्या है, ठीक है। चलिए देखते हैं अभी आगे यही सब कुछ दिया गया है, इन्हीं के बारे में है। Faraday become a celebrity scientist overnight. और जो फैराडे हैं वो तो एक सेलिब्रिटी साइंटिस्ट बन गए रातों रात, है ना। क्या बन गए, सेलिब्रिटी साइंटिस्ट, क्योंकि इतना बड़ा इन्होंने काम कर दिया, इतनी बड़ी रिवॉल्यूशन, इतनी बड़ी क्रांति इन्होंने कर दी, इसीलिए ये क्या बन गए, तो सेलिब्रिटी साइंटिस्ट बन गए रातों रात, ठीक है। अब किसी को भी ये नहीं पड़ी थी कि इनका सोशल स्टेटस क्या है, इनका एजुकेशन क्या है। This young man had just created a revolution, क्योंकि इससे यंग मैन ने क्या किया था, एक रिवॉल्यूशन को क्रिएट किया था, ठीक है। और इसकी वजह से जो लोग थे, मतलब लोग तो ये कहेंगे ही ना, जिसने इतना अच्छा आ, काम किया है तो उसके जो टीचर है उसकी तारीफ तो सब लोग करेंगे ही, ठीक है।
तो क्या कहते थे कि जो डेवी रहेंगे, मतलब लोगों को ऐसा लगता था, जैसे हम भी अब, हम भी अभी यही सोचेंगे ना कि जो फैराडे हैं इन्होंने इतना अच्छा काम किया, क्योंकि फैराडे जो थे वो किसके अंडर में काम कर रहे थे, डेवी के। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि फैराडे का टीचर कौन, डेवी। तो अगर उनका कोई स्टूडेंट, डेवी का स्टूडेंट इतना बड़े अचीवमेंट को पाता है, इतना बड़ा सक्सेस, इतना, इतनी बड़ी सफलता पाता है, तो जो टीचर रहेंगे वो तो खुश होंगे ही, हैप्पी तो होंगे ही, लेकिन रियलिटी क्या थी, रियलिटी इसके विपरीत थी। He was jealous, यानी वो जो थे ना, कौन, डेवी, वो फैराडे के सक्सेस से खुश नहीं थे, वो जल रहे थे, है ना। तो people started telling Davy that all of his discoveries the best was Faraday himself. मतलब अभी लोग भी कहने लगे थे, क्या कहते थे कि डेवी ने जितनी भी डिस्कवरीज की हैं उन सारी डिस्कवरीज में से ये जो फैराडे है ये इनका बेस्ट डिस्कवरी है, ठीक है। इन्होंने जितनी भी खोजें की हैं उनमें से सबसे बेस्ट खोज कौन सी है, तो ये फैराडे है। और इसके वजह से जब लोग ऐसा कहते थे तो इसके वजह से तो और भी ये जेलस हो जाते थे और जलने लगते थे डेवी, ठीक है। और इसकी वजह से अभी ये डेवी को बहुत गुस्सा आता था फैराडे के ऊपर, क्योंकि फैराडे डेवी से भी आगे जा चुके थे। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया ना, एन एंग्री डेवी, यानी जो एकदम गुस्से में लाल थे डेवी, इन्होंने फैराडे को एक इम्पॉसिबल टास्क दिया जो हो ही नहीं सकता था, ठीक है। क्या दिया इन्होंने, तो he handed him a piece of Bavarian glass, उन्होंने बवेरियन ग्लास का एक पीस दे दिया which was used in lenses in telescopes and microscopes. एक ग्लास होता है जो हम लोग नॉर्मली टेलीस्कोप्स और माइक्रो, माइक्रोस्कोप्स में यूज़ करते हैं। और फिर क्या बोला उन्होंने, ask him to reverse engineer it, यानी उन्होंने वो बवेरियन ग्लास तो दिया और क्या बोला उनको करने के लिए कि वो इसको रिवर्स इंजीनियर इट करे। अभी रिवर्स इंजीनियर मतलब क्या होता है, जैसे जिस प्रोसेस से वो बना है ना वही प्रोसेस वो बताए उनको कि ये किस प्रोसेस से बना हुआ है। तो ऐसा काम उन्होंने उनको दिया। किसने दिया, तो डेवी ने फैराडे को दिया। समझ में आया इतना। फिर Bavarian glass was manufactured by a secret complicated process and Davy knew that with the equipment available in the lab, Faraday would never be able to accomplish the task. अभी सुनिएगा, ये जो बवेरियन ग्लास था ये एक सीक्रेट कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस से बनाया जाता था और डेवी ये जानते थे कि उनके लैब में जितने भी इक्विपमेंट्स अवेलेबल हैं उनकी हेल्प से ये जो फैराडे है ये तो इम्पॉसिबल टास्क ये कभी भी कंप्लीट नहीं कर पाएगा। डेवी को ये बात अच्छे तरीके से पता थी, तभी तो उन्होंने फैराडे को इतना इम्पॉसिबल सा टास्क दिया था, ठीक है। तो ये जो पीस ऑफ ग्लास था बवेरियन ग्लास, ये ना फैराडे के लाइफ का क्या बन गया, बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा बन चुका था, बन गया, ठीक है।
तो चलो अभी आगे देखते हैं, क्योंकि इसमें क्या होगा ना, ये जो इनको काम दिया गया है ये फैराडे नहीं कर पाएँगे, ठीक है। इसके वजह से ये इम्पॉर्टेंट हिस्सा बना, क्यों? क्योंकि इसी की वजह से वो एक नया एक्सपेरिमेंट करते हैं और उसमें वो सफल होते हैं। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है कि this piece of glass became a significant life, significant thing in his life. Okay, तो चलिए देखते हैं कि आगे क्या होता है। Faraday had a never give up attitude and he respected Davy, so he accepted the assignment despite knowing that it would be very difficult. अभी सुनिएगा इधर, जो कौन थे, फैराडे, उन वो भी जानते थे, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि फैराडे तो कभी भी हार मानने वाले नहीं है और वो डेवी की रिस्पेक्ट भी करते थे, ठीक है। और उनको ये भी पता था कि वो इस टास्क को कंप्लीट नहीं कर पाएँगे, इसके बावजूद उन्होंने क्या किया, इस टास्क को, ये जो असाइनमेंट उनको दिया जा रहा था उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया, ठीक है, ये जानते हुए भी कि ये काम तो मेरे से हो ही नहीं पाएगा। ओके, फिर क्या होता है, तो ही toiled for four years. Toil मतलब क्या होता है बच्चों, किसी काम के लिए बहुत ज़्यादा परिश्रम करना, मेहनत करना। तो इन्होंने चार सालों तक लगातार मेहनत की with no help from Davy, और डेवी ने भी उनकी हेल्प नहीं की। एंड एज एक्सपेक्टेड, और जैसा कि पहले से सोचा गया था, ही फेल्ड, यानी वो फेल हो गए, वो अपना काम नहीं कर पाए। Faraday never learn the secret and this remained his first failure as a scientist. और जो फैराडे थे वो कभी भी ये सीक्रेट नहीं जान पाए कि कैसे बवेरियन ग्लास बनाया जाता है, और ये इनकी लाइफ का क्या था, पहला फेलियर था, मतलब जिसमें ये फेल हुए थे, इनको कुछ काम दिया गया और, जिसमें ये फेल हो गए थे। To remind himself of this difficult times, he kept a single glass brick on his shelf as a souvenir. This would inspire him during difficult times. देखो अभी इसको यादगार बनाने के लिए, ठीक है, क्योंकि ये इनकी लाइफ का क्या था, पहला फेलियर था, तो इसको यादगार बनाने के लिए इन्होंने क्या किया, अपने सेल्फ में उस बवेरियन ग्लास को रख दिया, जो क्या करेगा, जो इनके डिफ़िकल्ट टाइम्स में इनको इंस्पायर करेगा, प्रेरणा देगा, ठीक है। हमारे पास भी ऐसी कोई चीज़ें होती है ना जिसको देख करके हमको अंदर से ताकत आती है कि नहीं नहीं हमको करना है, करना है। तो वैसे ही इन्होंने ये बवेरियन ग्लास को अपने सेल्फ में रखा था। तो क्या आप लोग को इतना समझ में आया? I hope कि आपको सब कुछ समझ आ रहा होगा और आप इसको एंजॉय भी कर रहे होंगे। चलिए अभी आगे देखते हैं। तो आगे क्या होता है देखिए, in 1829 Davy dead and Faraday succeeded him as head of the laboratory. अभी क्या हुआ, तो 1829 में जो डेवी थे इनकी डेथ हो जाती है, इनकी मृत्यु हो जाती है। अभी इसके बाद लेबोरेटरी का हेड कौन बना, तो फैराडे, क्योंकि उनके पीछे तो फैराडे ही थे ना, तो फैराडे लेबोरेटरी के हेड बन जाते हैं। और अभी वो अपना काम मतलब अपने मन से कुछ भी एक्सपेरिमेंट कर सकते थे, क्योंकि जब तक डेवी थे तब तक तो वो जो काम कहते थे वही फैराडे करते थे, लेकिन जब अभी डेवी नहीं है तो वो पूरे लैब के तो मालिक वही है, तो उनको जो एक्सपेरिमेंट करना है वो, वो कर सकते थे, ठीक है।
फिर उन्होंने अभी एक और एक्सपेरिमेंट किया, उन्होंने नोटिस किया, क्या नोटिस किया कि if he move a magnet it could produce electrical current. यानी अगर, अ, क्या करते हैं हम मैग्नेट को मूव करते हैं तो इससे क्या होता है, इलेक्ट्रिकल करंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। उन्होंने ऐसा पता लगाया। Thus he could now convert motion into electricity, और इसकी वजह से, अ, क्या कर सके, अ, मोशन से इलेक्ट्रिसिटी को मतलब कन्वर्ट कर सके। जैसे देखो अगर हम मैग्नेट को ऐसा घुमाएँगे तो उसमें से क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो ये किसने बताया, इन्होंने ही बताया, ये एक्सपेरिमेंट के थ्रू, ठीक है। This is how the electrical generator was born. और इसी की वजह से क्या हुआ, जो इलेक्ट्रिकल जनरेटर है जिसका यूज़ आज हम लोग कर रहे हैं, अ, ये बॉर्न हुआ, यानी तब जाके इसका, अ, क्या हुआ, इसका आविष्कार हो पाया, क्योंकि इन्होंने ही पता लगाया कि अगर मैग्नेट को मूव करते हैं तब जाके इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। जैसे अभी हम लोग जो जनरेटर यूज़ करते हैं वैसे नॉर्मली होता ही है, लाइट जब चली जाती है तो उसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो वो जो जनरेटर है वो इसी की वजह से क्या हुआ था, अ, बॉर्न हुआ था, मतलब उसका जन्म हुआ था। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोग, अ, यूज़ करते हैं अदर डिवाइसेस में इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए, पावर को प्रोड्यूस करने के लिए, लाइक डायनामोस। डायनामोस क्या होता है, जो फोर्स को क्या कर दे, इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट कर दे, ओके। इतना क्लियर है। चलिए अभी आगे देखते हैं। तो ये तो इनका पहला इन्वेंशन क्या था, वो इंडक्शन मोटर देखा था हमने, और दूसरा इन्वेंशन ये था, अ, इलेक्ट्रिकल जनरेटर। और भी देखते हैं कि क्या-क्या ये इन्वेंट करते हैं, आगे देखेंगे। Faraday was now a legend. अभी लीजेंड मतलब क्या होता है स्टूडेंट, लीजेंड यानी ना जो बहुत प्रसिद्ध हो चुका, यानी, अ, जिसके बारे में सब लोग जानते हो, ठीक है। तो अभी जो फैराडे थे वो तो अभी एक लीजेंड बन चुके थे, यानी बहुत ही प्रसिद्ध हो चुके थे, सब लोग इनके बारे में जानते थे। In 1840 he developed memory loss which continue for the rest of his life. और 1840 में क्या हुआ तो इनको, अ, इनका जो मेमोरी है वो लॉस हो गया और ये इनके पूरे जीवन भर रहा, ठीक है। But the disease did not stop him, लेकिन ये जो बीमारी है ना मेमोरी लॉस, लॉस की, ये भी इनको नहीं रोक पाई, मतलब इन्होंने अपना काम चालू रखा, ठीक है। बीमारी की वजह से भी ये रुके नहीं। He persevered starting a complicated experiment to prove that light was closely related to electricity and magnetism, a novel thought in those times. सुनिएगा ध्यान से, अभी वो, वो टाइम पे क्या कर रहे थे, मतलब इनकी मेमोरी लॉस हो चुकी थी, इनको ये डिसीज हो चुकी थी, लेकिन फिर भी ये हार नहीं माने और ये एक्सपेरिमेंट करते रहे। और उन्होंने ये एक्सपेरिमेंट मतलब ये पता लगा रहे थे कि जो लाइट है वो कैसे क्लोजली रिलेटेड होता है इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म के साथ, ठीक है। तो वो उस टाइम पे ऐसा एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। कौन कर रहे थे? फैराडे कर रहे थे। अभी क्या होता है देखिए, remember that piece of Bavarian glass Faraday had kept on his shelf. He was determined to convert the reminder of his first major failure to an instrument of great success. अभी सुनिएगा ध्यान से, ये जो फैराडे थे, क्योंकि उन्होंने बवेरियन ग्लास को रखा था अपने सेल्फ में, है ना, यादगार के तौर पे, क्योंकि जब जब वो, वो उस बवेरियन ग्लास को देखेंगे तब वो क्या करेगा, उनको इंस्पायर करेगा, ठीक है।
तो उन्होंने ये जो बवेरियन ग्लास था, जब उन्होंने वो देखा तो उन्होंने उसी टाइम पे क्या कर लिया था, डिटरमाइन कर लिया था, निश्चय कर लिया था कि इनकी लाइफ का ये जो मेजर फेलियर है उसको वो क्या करेंगे, ग्रेट सक्सेस में कन्वर्ट करेंगे। मतलब उसी हथियार का यूज़ करके वो सफलता को पाएँगे, ऐसा उन्होंने मन में डिसाइड कर लिया था। डिटरमाइन मतलब उन्होंने एकदम से निश्चय कर लिया था हमको करना है तो करना ही है, ठीक है। He used the same glass now to show that in the presence of a magnet light could be isolated into a single wave rather than spreading out of randomly in all directions, a concept called polarization. अभी क्या हुआ, उन्होंने उसी सेम ग्लास का यूज़ करके ये पता लगाने, ये मतलब बताया कि जो रे है, वैसे अगर हम देखें तो जो लाइट होती है वो तो पूरा स्प्रेड होती है ना, अगर सनरेज भी आती है तो पूरा फैल जाती है। तो इन्होंने इसका यूज़ करके ये पता लगाने की कोशिश की कि ये जो लाइट है उसको हम एक लाइन में लेकर के जा सकते हैं, ठीक है। उसका जो रे रहेगा, उसका जो वेव रहेगा वो एक लाइन में हम लेकर के जा सकते हैं, ऐसा इन्होंने एक ही डायरेक्शन में ऐसा, तो ऐसा इन्होंने पता लगाया। और इस कंसेप्ट को क्या कहा जा, मतलब क्या कहा जाता है, पोलराइजेशन, ठीक है। तो अगर आप साइंस में मतलब पढ़ते होंगे तो पोलराइजेशन का भी कंसेप्ट आएगा, अगर आपने अभी तक नहीं सीखा होगा तो आगे आएगा साइंस में, क्योंकि ये सारी साइंटिफिक चीज़ें हैं तो साइंस में आपको पढ़ने के लिए ज़रूर मिलेंगी। इतना क्लियर है क्या? अभी चलिए आगे देखते हैं आगे क्या होता है। बस थोड़ा सा और बचा हुआ है, ज़्यादा नहीं है, बस एक पैराग्राफ, दूसरा, तीसरा, हाँ तीन ही पैराग्राफ है और इसके बाद आपका ये लेसन फिनिश्ड हो जाएगा, ठीक है। तो अब उसके बाद क्या होता है, He then took the age-old experiment of sprinkling iron filings on a sheet of paper near a magnet, making circular patterns. अभी उन्होंने एक, एक और एक्सपेरिमेंट करना चालू किया, जो एज ओल्ड एक्सपेरिमेंट, मतलब जो हम लोग भी ऐसे स्कूल में नॉर्मली करते हैं, मैग्नेट को क्या करते हैं ऐसा रख देते हैं, फिर वो पेपर के ऊपर आयरन फिलिंग्स डालते हैं। इसकी वजह से क्या होता है, उस जो आपने देखा होगा, अगर आपने साइंस में किया होगा, वैसे सेवन स्टैंडर्ड में है शायद से, हाँ, तो उसमें आपने देखा होगा कि आयरन फिलिंग्स अगर हम डालते हैं ना तो वहाँ पे एक सर्कुलर पैटर्न बन जाता है। किसकी वजह से? वो मैग्नेट की वजह से, ठीक है। तो वो एक्चुअल में क्या होता है, मैग्नेटिक फील्ड होता है, जिसकी वजह से वो सर्कल, सर्कुलर शेप में आ जाता है, ठीक है। तो वही एक्सपेरिमेंट इन्होंने किया। He went to He went on to prove that these patterns were not a property of the iron filings. In fact, they were due to the invisible magnetic field that filled the empty space around the magnet and hence uh, disturbed the filings. अभी वो मतलब क्या बताना चाहते थे, वो जो पैटर्न था वो ये बताना चाहते थे कि ये क्यों होता है, ये वो आयरन फिलिंग्स की प्रॉपर्टी की वजह से नहीं होता है, बल्कि वो मैग्नेट की प्रॉपर्टी की वजह से होता है। जो मैग्नेट के चारों ओर जो उसका फील्ड होता है, उसका जो एरिया होता है, उसी की वजह से ऐसा होता है, जो क्या है इनविजिबल है, जिसको हम लोग देख नहीं सकते हैं, ठीक है। तो वो यही बताना चाहते थे।
This is this is where his lack of formal education went against him. और यही वो जगह थी जहाँ पर इनका जो फॉर्मल एजुकेशन, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इनका जो एजुकेशन है वो पूरा नहीं हुआ था, है ना, वो बारह साल में इन्होंने स्कूल छोड़ दिया था। तो यहीं पर यहीं पर जो फॉर्मल एजुकेशन है इनका काम आने वाला था, लेकिन वो तो वो अभी उन्होंने पढ़ाई ही नहीं की तो वो क्या करें, ठीक है। तो क्या था वो प्रॉब्लम, प्रॉब्लम क्या था, किस लिए इनको एजुकेशन की ज़रूरत पड़ी, तो सुनिएगा आगे। Faraday did not know much about advanced mathematics, so he just copied the iron filings pattern with his hand. He was unable to explain them in the form of mathematical equations. He made hundreds of such drawings, but without equations they were not accepted. मतलब क्या हुआ इसका कि उन्होंने एडवांस मैथमेटिक्स नहीं पढ़ा था, क्योंकि जब एजुकेशन ही नहीं हुई तो मैथमेटिक्स कहाँ से पढ़ेंगे, है ना। तो वो क्या करते थे, वो जो आयरन फिलिंग्स थी बस उनको कॉपी करते थे, हज़ार बार करते थे, बार बार करते थे, लेकिन जब तक मैथमेटिकल इक्वेशन नहीं रहेगा तब तक वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, है ना। इसकी वजह से जो उनका एक्सपेरिमेंट था उसको एक्सेप्ट नहीं किया गया, क्योंकि वो मैथमेटिकल इक्वेशन में बता ही नहीं पा रहे थे, क्योंकि इनका एजुकेशन ही नहीं हुआ था, ठीक है। और विदाउट एजुकेशन तो विदाउट इक्वेशन वो एक्सेप्ट भी नहीं किया जा सकता था। Fortune favour the brave Faraday once again when he met James Maxwell. और ऐसा कहा जाता है ना कि अगर किसी के नसीब में सक्सेस है तो वो कैसे ना कैसे करके तो हो ही जाता है, ठीक है। अभी इसका मतलब ये नहीं कि आप नसीब के भरोसे बैठ जाओगे, भाग्य के भरोसे बैठ जाओगे, नहीं नहीं, ऐसा नहीं, मेरे कहने का मतलब ये नहीं है, ठीक है। लेकिन फैराडे को सक्सेस होना था तो तभी इनकी मुलाकात किससे हुई, तो जेम्स मैक्सवेल से हुई, a wealthy educated physicist well versed in mathematics. जो क्या थे, बहुत ही वेल्थी थे, एजुकेटेड थे, फिजिस्ट थे, जो मैथमेटिक्स में भी बहुत ही अच्छे थे। He was willing to work with Faraday, और वो फैराडे के साथ काम भी करना चाहते थे। It was Maxwell who translated Faraday's ideas idea into a set of equations. They are now called Max Maxwell's equations. अभी ये जो मैक्सवेल मैक्सवेल ही थे जिन्होंने क्या किया, फैराडे को फैराडे के आइडियाज़ को इक्वेशन में कन्वर्ट किया, और इस इक्वेशन को क्या बोला गया, Maxwell's equations. Okay, their combined work has help us in many ways. और इन इन्होंने मिलकर के ये जो काम किया, ठीक है, इसके वजह से मतलब ये हमको बहुत बहुत तरीक़ों से हेल्प करता है, हेल्प किया है। Electronics and communication system today are design around their discoveries. और ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स और कम्युनिकेशन सिस्टम्स है ये सभी इनकी डिस्कवरीज की ही वजह से डिज़ाइन की गई हैं, ठीक है। जो भी हम आसपास में कम्युनिकेशन सिस्टम देखते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स देखते हैं। Some day we might even be able to Communicate with aliens across different galaxies using the products of these discoveries. यानी इनकी डिस्कवरीज की वजह से इन, मतलब इनकी डिस्कवरीज का यूज़ करके एक दिन ऐसा भी आ सकता है जब हम लोग एलियन से बात करेंगे। एलियंस आपको पता है ना जो दूसरे प्लानट पे रहते हैं, तो ऐसा हो सकता है कि हम लोग उनसे भी कम्युनिकेट करें इन सारी डिस्कवरीज का यूज़ करके, ठीक है। तो अब क्या होता है, अब कुछ नहीं होगा, बस लास्ट में एक पैराग्राफ है, इसमें हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, उसके बाद ख़त्म। तो Faraday's life started with difficulties but as a great scientist he met each difficulty difficulty with perseverance and conviction. मतलब जो फैराडे की लाइफ थी वो तो स्टार्ट हुई थी डिफिकल्टीज थे, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने हर एक एज अ साइंटिस्ट, मतलब साइंट जैसे हमने स्टार्टिंग में देखा था कि जो साइंटिस्ट होते हैं, महान जो वैज्ञानिक होते हैं वो कभी भी हार नहीं मानते, तो इसी तरीके से जो फैराडे थे उन्होंने हार नहीं मानी, वो अपने काम में लगे रहे, कठिनाइयों का सामना करते रहे। He was given impossible task which he undertook as challenges and opportunities. मतलब अगर उनको कोई इम्पॉसिबल टास्क भी दिया गया, जैसे बवेरियन ग्लास वाला हमने देखा था, तो इन्होंने क्या किया, उसको भी एक्सेप्ट किया, वो चैलेंज भी इन्होंने एक्सेप्ट किया एक अपॉर्चुनिटी समझ के, है ना। He epitomize what the Walt Disney character Pinocchio said. अभी सुनिएगा, यहाँ पे एक वर्ड आया है एपिटोमाइज, इसका मतलब क्या होता है, एपिटोमाइजेस, ओके, इसका मतलब होता है आ, साबित करना, प्रूव करना, ठीक है। तो जो डिज्नी कैरेक्टर पिनोकियो ने कहा है उसको फैराडे ने प्रूव करके दिखा दिया। क्या कहा है इसने, पिनोकियो ने क्या कहा है, तो when you when you wish upon a star it does not matter who you are. यानी अगर आपने चाहा है कि आप क्या करेंगे, आ, सितारों के पास जाएँगे, मतलब ऊपर जाएँगे, सितारों से भी ऊपर जाएँगे, ऐसा आप समझ सकते हो। मतलब एक सक्सेसफुल इंसान बनना अगर आपने ठान लिया है तो ये मैटर नहीं करता कि आप कौन हैं, समझ में आया। अगर आपने अपने लक्ष्य को निर्धारित कर लिया है तो ये मैटर नहीं करता कि आप कौन हैं, आप जो भी हैं, आप एक ना एक दिन उस सफलता तक अवश्य ही पहुंचेंगे, ठीक है बच्चों। तो ये था आपका लेसन great scientist. मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा और आप इससे इंस्पायर्ड भी हुए होंगे। हुए हैं कि नहीं, कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये फैराडे की स्टोरी कैसी लगी, है ना। जैसे फैराडे ने मेहनत की वैसे आप लोग को भी मेहनत करनी चाहिए और हर एक चुनौती का डट करके सामना करना चाहिए और सक्सेसफुल होकर के दिखाना चाहिए जैसे फैराडे ने दिखाया, ठीक है। अब उसके बाद क्या आता है, क्वेश्चन आंसर english वर्कशॉप। तो ये तो मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर जा कर के चेक करिए, ठीक है, आपको मिल जाएगा। तो चलिए अभी हम लोग अगले वीडियो में मिलते हैं एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए बच्चों नमस्कार।